उनके पास कोई एक अजेंडा नहीं है और हमेशा बीजेपी और आरेसेस ये कहिते रहते हैं कि हमारे लीडरों का जबान काटने की बाद किरते हैं उनके जो एमेलेज हैं यमपीज हैं वो कहते हैं अगर कोई सच बात बोले तो हम रावल जी का जबान काट देंगे और रावल जी का असर ऐसा हो गया जैसा उनका दादी का हुआ है और ऐसी भड़काव बात करने वाले कोन है बीजेपी और आरेसेस उनके यमपी उनके एमेलेज क्यों मोदी उनको पंद नहीं कर रहे हैं क्यों एक्शन नहीं ले रहे हैं क्योंकि वो आरेसेस भी डरते हैं यह मेलेज से भी डरते हैं उनके एमपी से भी डरते हैं या नहीं तो वो प्रोत्साहित करते हैं चलो मैं ऐसा ही बोलता हूँ आप बोलते जाओ गालिया देते जाओ यह उन्होंने हर तरफ एंक्रेज करते जा रहे हैं और यहां तक भी राहूल जी को आतंकवादी बोला याने राहूल की जबान काटने की बाद राहूल जी को आतंकवादी बोलने की बाद और राहूल जी को देशद्रोही बोलने की बाद ये सब कौन कर रहे हैं बीजेपी बढ़काने की बात करते तो अगर कोई डराने की बात करता है कॉंग्रेस पार्टी डरेगी नहीं और ऐसे जो डराने की बात करने वाले हैं ये तो आजादी के वक्त भी डर के घर में बैठे थे देश के लिए लड़े हमारे लोग कॉंग्रेस के लोग मरे कॉंग्रेस के लोग और गांधी फैमीली में इतने लोग अपनी कुर्बानी दिये आपके पास कोई है ऐसा देश के लिए एक कुर्वान देखर बहुत भादूरी देश के लिए दिखा है क्या मात्मा गांदी जी राष्ट पिता उन्होंने जान दी देश के एकता के लिए देश के अखंडता के लिए देश के भलाई के लिए इंद्रा गांदीजी ने अपनी जान दी देश में एक ही रहना ये उनका ये था फिर उसके बाद राजिव गांदीजी ने अपनी जान दी अरे इतने लोग कुर्बान करने वाले कॉंग्रेस में हैं अभी भी फिर उनके खांदान को बार बार ये कहते हैं इसकी जीव काटो ये टेरिरिस्ट है खला ना है तो ये बात चेलेगी नहीं और हम इसको परदाश करने वाले नहीं हम हर जगे इसके खिलाप अजिटेशन करेंगे लोगों को बताएंगे कितनी गंदी दिमाग इनकी है कितना ए इनके पास कैसा एक दुश्मनी की और एक विश्भरित इनकी सोंच है तो इसलिए पायो इन लोकों को तो हटाना जरूरी है और हमारे जम्मू कश्मीर को भी बचाना ये हमारे लिए सबसे बड़ा है